में कोई भी मॉड्यूल है और उसके जितने भी एलिमेंट्स हैं, फंक्शंस हैं, चाहे F1 हो F2 हो, ये सभी, ये मॉड्यूल, ये मॉड्यूल M है, ये फंक्शन F1 है, ये फंक्शन F2 है। तो अब इनको टास्क क्या करना है, मान लीजिए कि यहाँ पर है जनरेट रिजल्ट, ये मान लीजिए इनका टास्क है। तो यहाँ पे कोई भी जो भी फंक्शन परफॉर्म हो रहा है वो भी फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, जनरेट रिजल्ट को हेल्प कर रहा है, और F2 भी जनरेट रिजल्ट को ही हेल्प कर रहा है। मतलब किसका रिजल्ट जनरेट होगा, जिसके सभी मार्क्स आ जाएं और सभी पर्सनल डिटेल। तो हो सकता है जो फंक्शन वन है ये स्टूडेंट की पर्सनल डिटेल्स प्रोवाइड कराएगा और ये मार्क प्रोवाइड कराएगा, लेकिन दोनों का मेन काम क्या है कि दोनों का फंक्शन है रिजल्ट को जनरेट करना। ये भी का मतलब F1 जो भी काम कर रहा है वो जनरेट रिजल्ट के लिए कर रहा है, F2 जो भी काम कर रहा है वो जनरेट रिजल्ट के लिए कर रहा है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे if all functions of module M, module M के सभी function, if all functions of module M perform specific task, then, then module M is said to be functional cohesive, functional cohesive, ठीक है। यानी कि जब सभी फंक्शंस, यानी कि चाहे F1 कोई भी काम करे, F2 कोई भी काम करे, F3 कोई भी काम करे, बट इन सब को, इन सब का मेन पर्पस क्या है, ये रिजल्ट जनरेट करवा रहे हैं, ठीक है। तो एक हालांकि F1 कर रहा है पर्सनल डिटेल निकाल रहा है और F2 जो है वो मार्क दे रहा है, लेकिन F पर्सनल डिटेल और मार्क को मिला करके मेन काम क्या होगा, जनरेट रिजल्ट। तो मॉड्यूल M perform specific task, then module M is said to be functional cohesive. ठीक है, यही आपका बचा था। ये क्लियर है, समझ में आ गया? ये बताओ, ये समझ में आया? क्लियर? तो अपना हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू करें। <clears throat> यस और नो? क्लियर है फंक्शनल कोहेजन? ठीक है, ओके। नेक्स्ट टॉपिक आप लिखिए, Documentation. हेडिंग Documentation. देखो Documentation का मतलब क्या होता है? Documentation is paper work. ये क्या है? पेपर वर्क है। अब अगर कोई कहे कि सॉफ्टवेयर में डॉक्यूमेंट का क्या मतलब होता है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे software documentation is paper work which is related to software development. जो किससे रिलेटेड होगा? सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से रिलेटेड होगा। यानी कि Documentation एक पेपर वर्क है। पेपर वर्क का मतलब होता है जिसमें कोई चीज लिखी जाए। जैसे आपकी, मान लीजिए आपने एक नया मोबाइल लिया, आपने एक नया मोबाइल लिया। अच्छा, मोबाइल के साथ साथ क्या आपको कोई बुकलेट मिलती है? बुकलेट मिलती है? बताइए, यस और नो। आपने एक नया मोबाइल खरीदा और आपको एक बुकलेट मिली, ठीक, मिलती है, सबको मिलती है। मोबाइल बस चोरी का नहीं होना चाहिए। चोरी के मोबाइल में बुकलेट नहीं मिलेगी, चोरी के मोबाइल में खाली मोबाइल मिलेगा, चार्जर भी खरीदना पड़ेगा किसी को भी। तो never purchase the mobile of grey market. तो आपने मोबाइल नया खरीदा और उस मोबाइल में बुकलेट निकली। अब बताइए ये जो बुकलेट है, ये बुकलेट क्या है? This booklet is डॉक्यूमेंट। ये डॉक्यूमेंट है और ये कैसा डॉक्यूमेंट है? ये डॉक्यूमेंट रिटन डॉक्यूमेंट होता है with some figure, some picture, some heading, some instructions, यही सब होता है, रिटन डॉक्यूमेंट होता है। ठीक है, इसी तरीके से आप कोई भी equipment, if you purchase, you purchase any equipment, any equipment मतलब any device, TV, fridge, AC, computer, laptop, any equipment from the market, from the market, you will get a booklet. आपको एक बुकलेट जरूर मिलेगा साथ में। ठीक है, इसी बुकलेट को क्या कहा गया? इसी बुकलेट को कहा गया रिटन डॉक्यूमेंट। तो Documentation क्या चीज है? What is documentation? तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि documentation, documentation is the process of writing documents, writing documents which, which serve, या आप सर्व नहीं समझ पा रहे हैं तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं, which will use for different purpose, different purpose के लिए यूज किया जा सकता है। और जो भी डॉक्यूमेंट है, अब जैसे होता क्या है कि जब भी आप, यानी कि कोई भी प्रोडक्ट आप मार्केट से परचेस करेंगे प्रोडक्ट, तो आपको साथ में क्या मिलेगा? डॉक्यूमेंट। चाहे आप मोबाइल ले लें, चाहे आप टीवी, फ्रिज, कार, एसी, आप कार लेंगे कार के साथ भी डॉक्यूमेंट मिलेगा, एसी लेंगे एसी के साथ भी डॉक्यूमेंट मिलेगा, मोबाइल लेंगे मोबाइल के साथ भी डॉक्यूमेंट मिलेगा। ठीक है, लैपटॉप अगर आप लेते हैं तो लैपटॉप के साथ भी मिलेगा।
ठीक, ये डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये जनरली दो तरह के होते हैं, एक सिस्टम डॉक्यूमेंट और एक यूजर डॉक्यूमेंट। अच्छा, यहाँ पर हम किस डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं कि जब आप सॉफ्टवेयर बनाएँगे, सॉफ्टवेयर क्लाइंट को देंगे तो सॉफ्टवेयर को डॉक्यूमेंट भी मिलेगा साथ में, ठीक है। यानी सॉफ्टवेयर को अगर आपने सीडी या डीवीडी में दे दिया, सीडी में दिया, डीवीडी में दिया या पेन ड्राइव में दिया, किसी में भी दे दिया आपने, या पीडी में दे दिया, प्लस आप उसको पेपर भी देंगे, यानी कि क्या देंगे, डॉक्यूमेंट भी देंगे। उसको क्या देंगे, डॉक्यूमेंट भी देंगे, ठीक है। और ये जो डॉक्यूमेंट है, यही डॉक्यूमेंट जो, और इस डॉक्यूमेंट को कौन बनाएगा, this document, this document is prepared by software developer, यानी कि डेवलपर साइड से इस डॉक्यूमेंट को क्रिएट किया जाएगा। और ये डॉक्यूमेंट दो होते हैं, सिस्टम डॉक्यूमेंट और यूजर डॉक्यूमेंट। अब आइए ये समझ लेते हैं कि सिस्टम डॉक्यूमेंट और यूजर डॉक्यूमेंट क्या होता है। बहुत सिंपल सा है। टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट या टाइप्स ऑफ Documentation. इसी Documentation को एक नाम से और जाना जाता है, वो भी बता देते हैं आपको। यहाँ पे लिख लीजिए सिस्टम Documentation और यूजर Documentation. नाम से ही समझ में आ रहा है कि सिस्टम Documentation का मतलब हो गया, ये क्या है, ये पूरा ये टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स होगा, टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स होंगे। इसमें क्या होगा, इसमें आपकी it contain डिजाइनिंग डिटेल, इसमें डिजाइनिंग की डिटेल हो सकती है, इसमें कोडिंग की डिटेल हो सकती है, इसमें एनालिसिस की डिटेल हो सकती है, जो जो काम किया गया है, ठीक है। इसमें इम्प्लीमेंटेशन की डिटेल हो सकती है कि इस इम्प्लीमेंट कैसे किया गया है सिस्टम, इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है, इम्प्लीमेंटेशन। तो जितना भी काम आपके एसडीएलसी में किया जाएगा, एसडीएलसी में जितनी भी फेजेस हैं, हर फेजेस के लिए क्या होगा, for all phases of SDLC, for all phases of SDLC there must be separate, separate document, there must be separate document, यानी कि डिजाइन के लिए अलग, कोडिंग के लिए अलग, डिजाइन का डॉक्यूमेंट अलग, कोडिंग का डॉक्यूमेंट अलग, एनालिसिस का अलग, इम्प्लीमेंटेशन का अलग। तो ये टेक्निकल डॉक्यूमेंट हो गए जिससे यूजर को कोई मतलब नहीं है, सॉफ्टवेयर कैसे बना उससे मतलब नहीं, सॉफ्टवेयर चलना चाहिए। अब सॉफ्टवेयर का जो, जो ऑपरेशन है वो रिलेटेड होगा यूजर से कि सॉफ्टवेयर को ऑपरेट कैसे करा जाएगा, तो ये ऑपरेशनल डॉक्यूमेंट होगा कि सॉफ्टवेयर को चलाया कैसे जाएगा वो इसमें है। यानी कि हम इसको कह सकते हैं it is also known as user manual. इसको क्या कहते हैं, यूजर मैनुअल, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट की जरूरत क्यों है, वाई द डॉक्यूमेंट, ये दोनों समझ में आ गया, सिस्टम और, अ, यूजर डॉक्यूमेंट क्लियर है दोनों? शुभम, प्रिया, अशोक, क्लियर है आप लोगों को? राज, समझ में आया? अब देखिए, अगर हम ये कहें वाई Documentation, ये अगर क्वेश्चन करा जाए वाई Documentation, सपोज आपने एक घर ले लिया, ठीक है, आपने एक घर ले लिया, हाउस, इसका घर के पेपर को क्या कहते हैं? घर का जो पेपर होता है, आपने घर परचेज किया है, आपका घर है या आपके पिताजी का घर है या आपके दादा बाबा का घर है, तो आप कैसे सिद्ध करेंगे?
How you prove that it belongs to you. कैसे करेंगे बताइए? ये आपसे रिलेटेड है, ये आप कैसे सिद्ध करेंगे, कैसे प्रूफ करेंगे? आप पे, आप घर का, घर के पेपर को कहते हैं रजिस्ट्री पेपर। क्या बोलते हैं? रजिस्ट्री पेपर, ठीक है। मान लीजिए कि आपकी बाइक है, तो आप कैसे प्रूफ करेंगे कि ये बाइक आपकी है? तो बाइक का रजिस्ट्रेशन पेपर, आरसी कहते हैं उसको, रजिस्ट्रेशन पेपर, ठीक है। कागजात, घर के कागजात, सही कह रहे हैं शुभम, बाइक रजिस्ट्रेशन पेपर, ठीक है। उसी तरीके से जैसे मान लीजिए कि एक बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग में, अब आप समझिए Documentation का क्या काम है, उस बिल्डिंग में वायरिंग की गई, ये मान लीजिए वायर बिछा दिए गए बिल्डिंग में कि वायर यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से गए हैं, ठीक है, इधर से इधर वायर गया हुआ है, इधर से इधर गया है, ये कहीं कुछ हमने ऐसे ही बना दिया, ये वायर यहाँ से गया है, ये वायर इधर से निकला है, ये वायर यहाँ से निकल के इधर चला गया, ये वायर इधर से निकल के इधर चला गया, ये वायर यहाँ से जाके यहाँ पर आ गया है, ये इधर से जाके यहाँ खत्म हो गया है, ये वायर यहाँ, अब ये वायरिंग है, ठीक, ये तो वायरिंग हमें दिखाई पड़ रही है। अब अगर इस वायरिंग में कोई फॉल्ट आ जाता है, जब होता क्या है ना, जब बड़े-बड़े कॉम्प्लेक्स बनते हैं तो उसमें क्या होता है ना, वायरिंग का पूरा ब्लूप्रिंट बनाया जाता है कि वायर कहाँ कहाँ से गई है, पूरा ब्लूप्रिंट बना दिया जाता है। इससे फायदा क्या होता है कि जिसने वायरिंग करी है, मान लो किसी टीम ने वायरिंग करी है, वो टीम कल को चली जाती है, तो इस वायरिंग को समझेगा कौन? तो उसके लिए Documentation होता है, पूरी वायरिंग का Documentation होगा। और वायरिंग आपने देखा होगा, ज्यादातर वायरिंग वो कहाँ होती है, ज्यादातर जो वायरिंग्स होती हैं वो प्लास्टर के पीछे होती हैं। तो अब इसके ऊपर अगर प्लास्टर चढ़ा दिया तो हमें वायरिंग दिखाई ही नहीं पड़ेगी। हमें वायरिंग क्या होगी, हमें वायरिंग को दे मतलब दिखाई नहीं पड़ेगी कि वायरिंग गई कहाँ। तो इसके लिए क्या होना चाहिए, अगर ब्लूप्रिंट होगा, ब्लूप्रिंट होगा तो ब्लूप्रिंट जैसे ही हम यूज करेंगे फौरन हमें वायरिंग क्या होगी, फौरन वायरिंग दिखने लगेगी ऐसे।
ठीक है, फौरन वायरिंग दिखने लगेगी। तो वही ब्लूप्रिंट क्या है, Documentation है। तो सॉफ्टवेयर कैसे बनाया गया है, किस मॉड्यूल को कहाँ से लिंक करा गया है, ये सारे काम Documentation से आसान हो जाते हैं। सॉफ्टवेयर को कैसे हैंडल करना है, मान लीजिए कल को जिस टीम ने, जैसे मान लीजिए कि जो न्यू सॉफ्टवेयर है, अगर न्यू सॉफ्टवेयर का डॉक्यूमेंट ना बनाया जाए तो न्यू सॉफ्टवेयर का जो क्लाइंट है वो क्या करना चाह रहा है, वो आपसे काम नहीं कराना चाह रहा है, वो कह रहा है कि हम आपकी कंपनी से काम नहीं कराना चाह रहे हैं, और इस न्यू सॉफ्टवेयर को जो डेवलप किया था वो कंपनी ए बी सी ने डेवलप किया था, लेकिन क्लाइंट है, क्लाइंट कह रहा है अब हम इसको एक्स वाई जेड कंपनी से काम करवा लेंगे, हमें ए बी सी कंपनी की जरूरत नहीं है। तो इसके लिए क्लाइंट जब न्यू सॉफ्टवेयर बनेगा और क्लाइंट को दिया जाएगा तो क्लाइंट के पास डॉक्यूमेंट भी होगा। क्लाइंट कहेगा हमें पूरा डॉक्यूमेंट चाहिए, हर चीज चाहिए पूरा, कौन सा मॉड्यूल किससे लिंक है, कैसे कोडिंग हुई है, कैसे लॉजिक हुई है, क्योंकि अगर ये डॉक्यूमेंट इस एक्स वाई जेड को दे देंगे जो नई कंपनी है, तो फौरन हमारे नए सॉफ्टवेयर में वो पकड़ लेगा कि कहाँ प्रॉब्लम है, अदरवाइज इसको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी एक्स वाई जेड कंपनी को। तो ये बात समझ में आ गई, Documentation आप सभी को क्लियर हो गया? क्लियर है ये, समझ में आया Documentation? अब आइए हेडिंग डालिए, केस टूल। क्या? CASE TOOLS, ये क्या है? केस टूल, इसका फुल फॉर्म है computer aided software engineering, computer aided software engineering, computer aided, D, computer aided software engineering, ये केस टूल। केस टूल क्या है? कंप्यूटर एडेड, एडेड का मतलब होता है हेल्प, और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग मतलब it is related to the software development. तो किसकी हेल्प ली जाएगी? कंप्यूटर की। यानी कि यहाँ पर हम लिखेंगे CASE TOOLS are Automated tools which is या which are used by software development companies, जो कि कौन यूज करता है? सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनीज यूज करती हैं, ठीक है। यानी CASETools अगर कोई पूछे कि क्या है तो आप कहेंगे सॉ-, सॉ-, ऑटोमेटेड टूल्स हैं, यानी कि ये खुद सॉफ्टवेयर्स हैं। CASETools क्या है? CASETools are automated softwares, ये ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर्स हैं। देखो ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर का क्या मतलब है, जो CASETools हैं यूज्ड बाय सॉफ्टवेयर कंपनी, तो क्यों यूज करते हैं इसको? देखो इसका मतलब ऐसे, जैसे मान लो कि हमें, मान लेते हैं कि ये एक बिल्डिंग है, ठीक है, ये क्या है, ये एक बिल्डिंग है। अब इस बिल्डिंग को क्या करना है हमें, इस बिल्डिंग को हमें डेमोलिश करना है। डेमोलिश का मतलब होता है गिराना है, खराब हो गई है ये बिल्डिंग, ठीक है। और ये बिल्डिंग जो है वो 5 स्टोरी बिल्डिंग है, मतलब 5 मंजिला। इस 5 मंजिला इमारत को गिराना है। तो आपके पास दो तरीके हैं, एक तो आपको क्या दे दिया गया, बहुत बड़े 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 ताकतवर आपको हैमर दे दिए गए, हथौड़े, और एक आपको दे दिया गया बुलडोजर। बुलडोजर की स्पेलिंग चेक कर लेना, शायद मेरे ख्याल से हम पहली बार लिख रहे होंगे बुलडोजर, अगर यही है तो ठीक है। एक मिनट उसमें चेक कर ही लेते हैं।
कौन सा पेज ओपन कर दीजिए? बुलडोजर सही लिख दिया भाई, B U double L D O Z E R, bulldozer सही लिख दिया। इसके बाद, इसके बाद नहीं, इसके पहले ये देखो, ये वाला शुभम, बाद वाला नहीं पहले वाला ना, ये है, इसको लिख लो। CASE tools are automated tools which are used by software development companies. CASE tools are automated software. ठीक हो गया शुभम, हो गया। तो ये एक है बुलडोजर। अब आप बताइए, ये पाँच मंजिला स्टोरी को गिराने के लिए आप किसका यूज करेंगे? आप ये नंबर वन ऑप्शन यूज करेंगे या नंबर टू ऑप्शन यूज करेंगे? बताइए, बताएँ किसका यूज करेंगे आप? टू का। तो यहाँ पर क्या होगा, टू डिमोलिश, इसको डिमोलिश करने के लिए टू, यानी कि बुलडोजर का यूज होगा। क्यों करेंगे इसका use? Because it save time and time is money. किसी भी कंपनी के लिए टाइम मनी है। उसी तरीके से सॉफ्टवेयर में ये जो बुलडोजर है ये किस चीज का काम करता है? CASE TOOLS का काम करता है। किसका? CASE TOOLS का काम करता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर आपको एक हम फिगर दिखाते हैं, ये है फिगर, वो हम ले आते हैं यहाँ। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि जो एसडीएलसी, ये एसडीएलसी की फेजेस हैं, ये तो आप जानते ही हैं, ये सभी एसडीएलसी की फेजेस हैं।
तो अब जितने भी वर्क हैं यहाँ पर, चाहे प्लानिंग हो, एनालिसिस हो, प्लानिंग हो, एनालिसिस हो, डिजाइन हो, इम्प्लीमेंटेशन हो, टेस्टिंग हो या मेंटेनेंस हो, हर एक के लिए CASETools आता है। प्लानिंग, एनालिसिस और डिजाइन के लिए जो CASETool आता है उसे हम कहते हैं अपर CASETools, और इम्प्लीमेंटेशन, टेस्टिंग और मेंटेनेंस के लिए जो CASETools यूज होते हैं उन्हें हम कहते हैं लोअर CASETools। यानी कि हम यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि प्लानिंग, एसडीएलसी में प्लानिंग, एनालिसिस, डिजाइन, इसके लिए जो CASETool यूज होता है उसे हम क्या कहते हैं, upper case, upper CASETools, ठीक है। और जो हमारा इम्प्लीमेंटेशन और टेस्टिंग और मेंटेनेंस के लिए यूज होता है उसे हम क्या कहते हैं, लोअर CASETools, ठीक है। अपर CASETools और लोअर CASETools। और CASETools क्या है ये हमने आपको बताया है। तो बड़ी-बड़ी जो कंपनीज होती हैं वो सब इन्हीं त-, इसी तरह के टूल्स का यूज करती हैं। जैसे, अ, फॉर एग्जांपल में अगर हम कहें, जैसे इन सब CASETool का नाम है फॉसिल, ठीक है, और गिट, जी आई टी गिट, और, और भी बहुत सारे नाम हैं, जैसे सी स्कोप, सी स्कोप, और, और इसी तरह के बहुत सारे नाम हैं, सोप, ऐसे नाम तो खैर बहुत सारे हैं, बहुत ही टूल्स हैं, अ, हजारों की तादाद में टूल्स हैं। कोई भी टूल्स आप यूज कर, जैसे अब हम आपसे ये कहें आर्ट बनाना है आपको, तो आर्ट बनाने के लिए आप या तो पेन और पेपर ले लीजिए, और या तो आप पेंट ब्रश का यूज कर लीजिए, एडोब फोटोशॉप का यूज कर लीजिए, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये टूल्स हैं। जैसे हमने कहा आप प्रेजेंटेशन बनाइए, तो प्रेजेंटेशन आप चार्ट पेपर पे भी बना सकते हैं, पावर पॉइंट से भी बना सकते हैं। तो पावर पॉइंट CASETool हो गया, पावर पॉइंट क्या हो गया, CASETool हो गया, ऑटोमेटेड हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया। तो अगर हम प्लानिंग के लिए, एनालिसिस के लिए, डिजाइन के लिए, टेस्टिंग के लिए, मेंटेनेंस के लिए, इन सब फेजेस के लिए अगर हम सॉफ्टवेयर्स यूज करते हैं तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, CASETool, computer aided software engineering. यानी कि एडेड मतलब हेल्प, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का मतलब डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में हम हेल्प लेंगे किसकी, कंप्यूटर की। मतलब सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए हम अदर ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर की हेल्प लेंगे, डिजाइनिंग के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए। क्लियर है ये? यहाँ तक कोई कंफ्यूजन, किसी को कुछ डाउट है इसमें? समझ में आ गया?
अब इसमें एक्यूरेव भी एक आप और भी लिख लीजिए एक एग्जांपल, एक्यूरेव, ठीक है, और सेरेना, ये सब नाम है CASETools के, ठीक है। Git, G I T Git, Fossil, C scope, SOAP, AccuRev, Serena, ठीक। अब इसके बाद अच्छा, आप लोगों ने सी प्लस प्लस पढ़ा हुआ है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पढ़ी हुई है, क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड दिया हुआ है, आपका यूनिट फाइव है, तो उसको तो पढ़ाने की जरूरत है नहीं। इनहेरिटेंस और इनकैप्सुलेशन ये सब जानते होंगे आप लोग, सी प्लस प्लस में पढ़ा हुआ है, क्यों शुभम, है ना? तो उसको हम नहीं पढ़ाएंगे फिर, ऑब्जेक्ट वगैरह, है ना, ये सब पढ़ा है, क्लास, ऑब्जेक्ट डायग्राम, ठीक है। तो ये आपका ऑलमोस्ट ये ऊप्स का कॉन्सेप्ट है basically, OOPS, O O P S, OOPS, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, ऊप्स अशोक पढ़ा हुआ है। बाकी आपका इसमें चलो बाकी नेक्स्ट क्लास में देखते हैं कि क्या चीज़ बची हुई है, क्या चीज़ पढ़ाना है। कुछ पूछना हो तो पूछ लेना, क्योंकि ऑलमोस्ट अब ये ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि लास्ट वाले में ना आपके चैप्टर में सी प्लस प्लस, जावा, ये सब है प्रोग्रामिंग का, और बाकी चीज़ें हम पढ़ा ही चुके हैं, प्रोटोटाइप वगैरह। एक काम करना तुम लोग सेकंड पेज ओपन करते हैं, शुभम तुम सारे पेज लो पहले। ये देखो, ये फर्स्ट पेज, फर्स्ट पेज हो गया, ये है सेकंड पेज, सेकंड पेज हो गया, और ये है थर्ड पेज, और ये है आपका फिफ्थ पेज, और ये है आपका सिक्स पेज, और ये है आपका सेवेंथ पेज, ये है आपका एट्थ पेज, ये है आपका नाइन्थ पेज, ये है आपका टेंथ पेज। समझ में आ गया? क्लियर है ये? अब आप लोग एक काम ये करिएगा, इसमें पूरा पढ़ लीजिएगा एक बार, तो जो क्वेरी हो वो परसों वाले में क्वेरी कर लीजिएगा, फिर हम लोग इसको ख़त्म कर देंगे, क्योंकि अब ये आपका ऑलमोस्ट कोर्स कंप्लीटेड हो गया, सैट का कोर्स आपका कंप्लीट हो गया है कोर्स। अब बाकी इसमें ओप्स वगैरह है। सेकंड, सेकंड मतलब, अ, सेकंड लास्ट ये वाला, इसके पहले वाला कि बिल्कुल शुरू से सेकंड पेज ओपन हो गया, ये वाला, ये है सेकंड पेज, ये हो गया। अब आप लोग जो है खुद से जितना हमने पढ़ाया पढ़ लीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में उसको पूछ लीजिएगा, फिर हम लोग इसको खत्म कर लेंगे, ठीक।
चलो फिर ठीक है, थैंक यू।